हेलो दोस्तों, मैं रजत शुक्ला स्वागत करता हूं आपका एक और वीडियो में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बीते दिनों भोपाल में पांच semi high speed train Vande Bharat express का उद्घाटन किया था। इन ट्रेनों में much awaited Mumbai Goa Vande Bharat express भी शामिल थी, जिसने मंगलवार को अपना पहला सफ़र तय किया। मडगांव से Vande Bharat Express Train सुबह 11 बजे रवाना हुई थी और रात में सवा नौ बजे मुंबई के छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस पर पहुंची। उद्घाटन के दिन semi high speed train Vande Bharat express ने 10 घंटे 15 मिनट का समय लिया। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने सीएसएमटी के प्लेटफॉर्म पर Vande Bharat Express Train का स्वागत किया और पीएम मोदी को धन्यवाद दिया। गोवा शब्द का जिक्र आते ही हमारे दिमाग में ना कभी प्लान बन पाएगा जैसा ख्याल आने लगता है, क्योंकि एक तो सफ़र दूर, ऊपर से महंगे ट्रिप के लिए दोस्तों को बनाना और ऊपर से फ्लाइट टिकट की अधिक कीमत, जेब मतलब पहले से ही ढीली हो जाती है। लेकिन शायद अब आपका ये दुख दूर हो जाए। ऐसा बिल्कुल नहीं है दोस्तों कि मुंबई गोवा Vande Bharat Express Train का किराया कुछ कम है। मतलब अगर आप कीमत जान लेंगे तो शायद यही कहेंगे इससे अच्छा तो फ़्लाइट का किराया है। खैर, पीक सीज़न में एयरलाइंस भी कुछ कम पीछे नहीं रहती हैं। उस दौरान किसी फ़्लाइट का किराया तीन हज़ार हो जाता है तो किसी का चार हज़ार, और ये कीमत तो न्यू ईयर सीज़न में और ज़्यादा देखने को मिलती है। अब ऐसे में Vande Bharat Express ही सस्ते में आपके गोवा ट्रिप का सपना पूरा कर सकती है। 27 जून 2023 को पीएम मोदी जी ने भोपाल के रानी कमलापति रेलवे स्टेशन पर आयोजित एक पब्लिक प्रोग्राम के दौरान पांच Vande Bharat Express ट्रेनों को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया था, जिसमें मुंबई से गोवा जाने वाली Vande Bharat Express Train भी शामिल थी। मुंबई को ये चौथी Vande Bharat Express Train की सौगात मिली है, तो वहीं मुंबई से गोवा जाने वाली ये पहली Vande Bharat Express Train है। ट्रेन मुंबई के छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस और गोवा के मडगांव रेलवे स्टेशन के बीच दौड़ेगी। अभी गोवा के मडगांव रेलवे स्टेशन से मुंबई के छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस तक ट्रेन को करीबन पाँच सौ छियासी किलोमीटर दूरी तय करनी पड़ती है, जिसमें 11 से 12 घंटे का समय तो लग ही जाता है। Vande Bharat Express Train यह दूरी करीबन 8 घंटे में तय कर लेगी। इससे यात्रियों का करीबन 3 घंटे से 4 घंटे का समय बचेगा। यह ट्रेन बाकी ट्रेनों की तरह ही हफ्ते में 6 दिन चलेगी। शुक्रवार को Vande Bharat Express Train नहीं चलेगी। मुंबई से शुरू होकर दादर, ठाणे, पनवेल, खेड़, रत्नागिरी, कांकावली और थिविम में होते हुए ट्रेन गोवा के मडगांव स्टेशन पर पहुंचेगी। आइए दोस्तों, अब बात करते हैं कि मुंबई से गोवा जाने वाली Vande Bharat Express Train का किराया क्या है। यदि जीएसटी को छोड़कर देखें तो मुंबई से गोवा जाने वाली Vande Bharat Express का चेयर कार का किराया अट्ठारह सौ पंद्रह रुपये है। वहीं एग्जीक्यूटिव चेयर कार का किराया तैंतीस सौ साठ रुपये। यह ट्रेन पाँच सौ छियासी किलोमीटर की दूरी तय करती है। महाराष्ट्र में Vande Bharat Express Train की तरफ से तय किया जाने वाला ये सबसे लंबा रूट है। अगर दोस्तों इस किराए की तुलना हम हवाई जहाज़ के किराए से करें तो मुंबई से गोवा जाने वाली इंडिगो एयरलाइंस का किराया दो हज़ार चौबीस रुपये वहीं स्पाइस जेट का किराया इक्कीस सौ चौवन रुपये है। वहीं अन्य एयरलाइंस का किराया भी इसी के आसपास है, जो कि Vande Bharat Express Train के मुकाबले काफ़ी सस्ता है। आइए दोस्तों, अब आपको बताते हैं कि इतना किराया ज़्यादा होने के बावजूद क्यों सुपरहिट है मुंबई गोवा Vande Bharat Express. किराया ज़्यादा होने के बावजूद भी लोग Vande Bharat Express Train में सफ़र करना पसंद कर रहे हैं। हालांकि फ़्लाइट का किराया भी पीक सीज़न पे काफ़ी बढ़ जाता है, उसकी तुलना में Vande Bharat Express का किराया ज़्यादा नहीं है। इसके अलावा गोवा जाने के दौरान का व्यू भी नेचर और ग्रीनरी से भरा हुआ है, जिसका सैलानी खास तौर पर लुत्फ़ उठाना पसंद करते हैं। मुंबई से गोवा जाने वाला रूट की बाहर की खूबसूरती इस मुंबई गोवा Vande Bharat Express का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है। यहाँ मैं आपको बता दूं दोस्तों कि मानसून में मुंबई और गोवा के बीच चलने वाली Vande Bharat Express Train सप्ताह में तीन बार चलेगी। सीएसएमटी मुंबई से Vande Bharat Express Train सोमवार, बुधवार और शुक्रवार को सुबह पाँच बजकर पच्चीस मिनट पर रवाना होगी और दोपहर तीन बजकर तीस मिनट पर मडगांव रेलवे स्टेशन पहुंचेगी। वहीं मडगांव से Vande Bharat Express Train हर मंगलवार, गुरुवार और शनिवार को दोपहर बारह बजकर बीस मिनट पर रवाना होगी और रात में दस बजकर पच्चीस मिनट पर सीएसएमटी मुंबई पहुंचेगी। कोंकण रेलवे में घाट सेक्शन होने के कारण मानसून में सभी ट्रेनों पर स्पीड रिस्ट्रिक्शन लगाया जाता है। 10 जून से 31 अक्टूबर तक ट्रेनों को मानसून टाइम टेबल के मुताबिक चलाया जाता है। इस दौरान मूसलाधार बारिश होने पर ट्रेन की गति 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल सकती है। इस रूट पर फिलहाल Vande Bharat Express Train को 57 किलोमीटर प्रति घंटे की एवरेज स्पीड से चलाने की मंजूरी मिली है। सामान्य दिनों में ट्रेन की गति 75 किलोमीटर प्रति घंटे की करीब होगी। दोस्तों, मानसून के बाद के टाइम टेबल की बात करें तो सीएसएमटी मुंबई से यह ट्रेन सुबह पाँच बजकर पच्चीस मिनट पर निकलेगी और दोपहर एक बजकर दस मिनट पर मडगांव रेलवे स्टेशन पहुंचेगी। वहीं मडगांव से यह ट्रेन दोपहर में दो बजकर चालीस मिनट पर निकलेगी और रात में दस बजकर पच्चीस मिनट पर सीएसएमटी मुंबई पहुंच जाएगी। मडगांव से मुंबई तक चलने वाली Vande Bharat Express Train की मैक्सिमम स्पीड 160 किलोमीटर प्रति घंटे की होगी। यह मुंबई से चौथी और महाराष्ट्र से पांचवी Vande Bharat Express Train है। मौजूदा वक्त में तीन और Vande Bharat Express ट्रेनें मुंबई से संचालित होती हैं, जिनमें मुंबई सोलापुर 400 किलोमीटर की दूरी तय करती है, मुंबई शिरडी 340 किलोमीटर की दूरी तय करती है और मुंबई सेंट्रल गांधीनगर Vande Bharat Express 520 किलोमीटर की दूरी तय करती है। इसके अलावा नागपुर बिलासपुर Vande Bharat Express Train भी शामिल है, जो 413 किलोमीटर का सफ़र तय करती है।